हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
ग्रामीण क्षेत्रों की स्कूलों को अविलंब बंद करे सरकार, बांठिया। बालोतरा। भारतीय जनता पार्टी प्रदेश कार्य समिति सदस्य गणपत बांठिया ने क्षेत्र के विभिन्न गांवों का दौरा कर ग्रामीण क्षेत्रों में संचालित विद्यालयों में मास्क व सेनेटाइजर का वितरण किया। भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य बांठिया ने असाड़ा, टापरा व जागसा गांवों की स्कूलों में शिक्षकों सहित बच्चों को मास्क व सेनेटाइजर वितरित कर कोरोना के बचाव के बारे में जानकारी दी। बांठिया ने राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय पोशाल नगर में छात्र छात्राओं को संबोधित करते हुए कहा कि कोरोना की लहर में जागरूकता की जरूरत है। बांठिया ने छात्रों से घर से स्कूल के लिए आने पर हमेशा मास्क पहनने, स्कूल में उचित दूरी बनाए रखने एवं साबुन से हाथ धोने के साथ ही सैनिटाइजर का उपयोग करने की अपील की। उन्होंने कहा कि बचाव ही उपचार है। विद्यालय प्रधानाध्यापक दिव्या सोनी ने बांठिया का आभार जताते हुए कहा कि कोरोना की लहर में गणपत बांठिया स्कूली छात्रों की सुरक्षा के लिए विशेष रूप से सक्रिय है। कोरोना की शुरुआत के साथ ही ट्रस्ट की ओर से हमेशा छात्र छात्राओं के लिए मास्क व सैनिटाइजर दिए गए हैं। इस दौरान शिक्षक शैतान सिंह सोलंकी, राजबाला जाखड़, सरोज झांझड़िया, रजनी वर्मा आदि मौजूद रहे। बांठिया ने राजस्थान सरकार से ग्रामीण क्षेत्रों की स्कूलें कोरोना की तीसरी लहर के कम नहीं होने तक अविलंब बंद करने की मांग की। भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य गणपत बांठिया ने कहा कि ग्रामीण क्षेत्रों की स्कूलों को कोरोना की तीसरी लहर के बावजूद सरकार द्वारा बंद नहीं करने पर सरकार की कार्य प्रणाली पर सवाल खड़े हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि ऐसी स्थिति में स्कूलें संचालित किए जाने पर से छात्र छात्राओं के कोरोना के संक्रमण की चपेट में आने का खतरा बढ़ जाएगा। कई ग्रामीण क्षेत्रों में संचालित स्कूलों में अध्यापक कोरोना पॉजिटिव आने की खबरें आ रही है। उन्होंने बताया कि अनेकों शिक्षक शहरी क्षेत्रों में स्कूल आते ही, जबकि शहर की स्कूलों को सरकार ने बंद कर रखी है, लेकिन शिक्षक तो शहर से घरों से विद्यालय आएंगे। सरकार की दोहरी नीति गैर वाजिब लग रही है। बांठिया ने बताया कि सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों की स्कूलों को बंद नहीं करना सरकार व जिला प्रशासन की ओर से लापरवाही है। इसके लिए बांठिया ने भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष व विधानसभा के प्रतिपक्ष नेता गुलाब चंद कटारिया को भी अवगत करवाया। जागरूक टीवी के बाड़मेर से ठाकराराम मेघवाल की रिपोर्ट।